वेलकम बेक लास 8 शो लास्ट चप्टर में हमने पढ़ा था प्रोड़क्शन और रिप्रोड़क्शन इन अनिमल्स और हूँमन्स नव और मुविंग तो नेक्स लेवल और नेक्स चप्टर इस रीचिंग और एज अडॉल्ट जेंज आपकी बोड़ी में चेंज होना थीके एक बाद लृए जब पैदा होता है उसके बाद वह दिर ही जिरह सोबोडी इसक्राइं उसके बोलना स Bakehouse नहीं छलने सिक तसे जिस आता इस आप the movement or changes in your body और you are moving to your adult sense now your adultнем मैंने you are in class अगर beginning of about 11 years and coming to at 8 of 18 or 19, adult sense कब शुरू होती है? 11 साल से और कब तक? 18 से 19 साल में. So now you are in your adult age. So what is adult sense and adult sense age? Adult sense age होती है, हमारा period होता है, जहां पर हमारी body में और internal और external changes होते हैं बहुत जादा. हमारे hormones में अलग-अलग तरीके changes होते हैं, चाहे boys हो, चाहे girls हो, सब में changes होते हैं. Boys में sperm बनना शुरू होते हैं, देरे-देर और girls में देर-देर और व्रीज जो की egg बनाना शुरू करती है. इसके अलावा, आपकी age mostly 11 years से start होती है और 18 से 19 साल तक होती है. काइसी? Adults and sense जहां तक आपके वो changes होते हैं. What is the puberty? Puberty मतलब आपकी body में वो growth होना. मतलब आपकी body के internal parts में वो changes होना. क्या कहलागी है? Puberty. Puberty कब end होती है जब आपकी body एक adult sense age में यानि एक maturity में पहुँच जाती है. Like as us, we are teachers and we are already mature. So हमारी body में जो changes होई हैं, वो एक level तक पहुँच चुके हैं. Completely changes हो चुके हैं. आपकी height बढ़ना, आपकी height tall और lanky होना. Girls usually grow faster than the boys about the age of 18. Girls का, अगर growth बढ़नी है, तो क्या होगा, जल्दी बढ़ेगी, लड़कों के बजाएं. इसके अलावा, girls में जो increase होता है, जो changes होते हैं, वो 18 years तक completely changes हो चाते हैं. और it is non-age, अगर age बढ़नी है, तो 18 or 20 years तक आपकी age बढ़ती है, उसके बाद क्या होती ही age बढ़ना रुख जाती है. height, so maximum height का percentage कैसे निकाल सकते हो, जैसे percentage of height upon percentage of maximum height at age, तो आप अपनी maximum height निकाल सकते हो, ठीक है, लाइक है, अगर 120 है percentage height का centimeter में, और maximum height age कितनी है, 72%, तो मतलब आपकी height कितनी है, 166.6 cm होनी चाहिए, ठीक है, और यह क्या है, growth chart है, ठीक है, changes body shape में भी होते हैं, voice में muscular होना शुरू हो जाते हैं, उनके shoulder बढ़ना शुरू हो जाते हैं, गल्स में curves आना शुरू हो जाते हैं, उनकी वैस्ट होती है, वो थोड़ी चोड़ी और बड़ी होना शुरू हो जाती है, और आपकी voice में भी changes होत और आपकी नेक क्या होती है आपकी नेक और चीन में भी काफी ज़्यादा फरकान शुरू हो जाता है आपकी जो नेक के नीचे और आपकी गर्दन पर इस तरीके अगर शेप बन जाती देट मीन्स यूर बिकम एन एडम एपल और इंट बिकम्स आपकी वोईस का जो लेवल है वह वह बढ़ चुका है इससे ज़्यादा आपकी वोईस में कोई चेंज नहीं होगा इंक्रीज इन एक्टिविटी ओफ स्वेट और ओइल ग्लेंट्स आपकी जो ऑई ग्लेंट्स है यानि आपकी जो अंदर पोर्स होता है यंग गल्स में और बोईस में ज्यादा होते तब ही तो आपके फेस पर वो पिंपल आना शुरू हो जाते हैं आपकी इसी एज में क्य आपकी वैसे बॉइस और गल्स इंसेक्योर और सैंसिटिव करते हैं करक्ता है उनका बोडी चीन्जाद अंडर करना और वह इंट्रेस्ट लेंटरेंग करते हैं पिंप्रिव्जेट करते हैं अप पयस गल्स के तरफ i'mda is notill but you work to concentrate on य or study is mental and intellectual development भी होती है आपका दिमाग का पावर लेवल चेंज होता है आपका थिंकिंग लेवल चेंज होता है आप इंडिंबेंडेंटली सोचना शुरू कर देते हो आपको तीशन से जरू तो पड़ती है लेकिन आप उस चीज को समझना शुरू कर देते हो अपनेूँ चस्क्राइबिमेट अफ्थिंग में भी और बैज का देरे दीरे मेंट होना शुरू हो जाता है तो बढ़ना शुरू हो जाता है थिक diviner सेक्ष्यल ऐड़न जासे आपके इसल हैर हो जाते हैं बोडी पर तो यह क्या है आपका सेक्ष्यल करेक्टर का इसके एलाब वह जई हैंको स्टधर मेचिए मचेट आ पर फोड आरикомने चेंजर के अपने खिर mutually करें जाते हैं तो वह दो इन चेंजर को जैसे आपके यधा और हैं को आपके सेर्वाड बिध्रिका नीचे पिनदील वह खिर सिंग चेंज्च को भी Clayton डिखने धुको 콸리म में वहां कहा हर जाया जाते जो आपको के इंटरनल पार्ट्स में ठीक है qué इसर रजीज केंगेज दिशन को रीड़ेड फ 음शन भी मैं आत्थ हैं सोबुए aha 9. यहारमोंन सिर्थेक वेया नियुदर इनमोंश का स्टेंश होट मेल्स टेटस में जाते हैं और फिमेलमें जाते हैं पूरी बॉडी में स्ट्इन stylish पूरी बॉडी में आपको सोव होते हैं ऑंसेट ऊस्ट पॉवर्रिस हो सेट अंडा सेख्स होर्मण को सिस्टPass यह कि यहां पर आपके गले बना शुरूssen σब्सक्राइब होसे में इस कहils थी में आइट इससी है इसके सब क्या होता है तो यह दिस भीडीर्ड कि थायराइब इक पसन जब शूगर की प्रोलम होती है यानि उसको क्या होता है मदं सोगर होता है तब उसका pancitria प्रड नहीं हो सब्सक्राइब और मतलब उसके अंदर इंसुलैन का इंसुलीन हार्मोन नहीं बन पाते हैं इसलिए जिसको शुगर होती है उसको इंसुलीन का इंजेक्शन दिया जाता है इसके लगा वाट इस हैपन इन केस आफ इंसेक्ट और फ्रॉग यह तो हुँमन्स के बारे में था इंसेक्स और फ्रॉग में क्या होता है मैटाम्मॉर्फिन समयँ के अध्यप करता है तर्यक्षण है जोकि घ्रण घ्रटी में होता है यह ज्यादा इयुदीन रात्य में तो क्या होता है तेड़ पोल्स इसकी जगे अपनी जगे ले ले लेते हैं और देड़े देड़ों में भी क्या होता है डीजिस आना शुरू हो जाती है यू कें रीड़ दिस टेबल ग्लैंड पिटॉरिटी थाइरड अदनल और पैंसरेड यह सब हमारी बोडी में ग्रंतियां होती है इस कौन-कौन सार्मान रिलीज करते हैं और इनका क्या फंक्शन है दीज सो एस है में रीप्रोड़ाक्शन फेज के रहते हैं लेकिन लेकिन 45-50 से दग शूरू होगां वानका ग्जाेटे-्मौन था इनकों में वाल पर श्टिक नहीं हो पाएंगे, यानि एक एक को फटाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उस नहीं पर आपका ब्लॉड क्या होदा, ब्लॉड वैस्टोल्स क्या होती हैं, और इसली वो चीजें सर्कुलेट नहीं हो पाती हैं, प्लॉड और मैनर्ज्टोल इसली भाएंगे, प्लॉड यानिर्वाल स्टिक नहीं होदेजा हैं, यह कि ब्लॉड सेला पाई, ग्रार, इसली खूंपर, ज्रा, ग्राह, मीश्चिक नहीं होदा पाएंगे, क्योंकि उस टुडूद थेंच ब्लॉड, प्लॉड नहीं हो पाता ह है और 40-50 के बाद में यह क्या होता है मैंसुरेशन का साइकल स्टॉप हो जाता है इस में कॉल मैंनो पॉस वट डिटर्माइन सेक्स ऑफ बेभी एक बेभी का सेक्स कौन डिसाइड करते हैं वह बच्चा लड़का है या लड़की है इसमें मेल और फिमेल्स के इंडियोजली इनके जायमेट्स होते हैं टोटल 26 बनते हैं करोमसम के और यही 26 बेर इनमें से 22 बेर्ट क्रोमसम्स सिम्लर होते हैं जो एक सिंगल थर्ड 23 बेर वह थोड़ा दिप्रेंट यह होता है इस कॉल्ड शेक्स क्रोमOSOM ठीक है फिमेल बोड़ने क्रोमसम 22 प्लस X वाइग बनता है इसमें X chromosomes और Y chromosomes होते हैं female produce करता है overposes को यानि X chromosomes को और वही पर male दो तरीके के करता है half, यानि X chromosome और half Y half X और half Y male में half X हो गया और half Y हो गया female में 2 X होते हैं दोनों ही क्या होते हैं X's में breakdown होते हैं आप यह table देख सेबों जैसे X हैं X और X है और यह स्पम है यह फीमेल का है और यह मेल का है ठीक है कि यूद्ट अंडिस्टाइंड मैं हैंड्राइटिंग बट प्लीज कॉंसलूटरेट अनिट अगर एक्स का एक्स के साथ रियक्शन हो जाएगा तो डबल एक्स बनेगे फटाइल आटेगा मतलब सेक्स ऑफ्टैल क्या कि एक्स का और में सटाँच्य के साथ रियक्शन होग तो एक्स का भी बन जाएगा और वो क्या होगा मेल एक्स और एक्स होगा तो एक्स भीकम अग्स बिकम्हाइँ अभॉसेय तो दौ-बयघु में इसी तरीके से अरव में सब्सक्राइब परेंटल कुछ डिजिजन वह बच्चे में भी डेफिनिटल होंगी प्रापर रेस्ट की जरूरत होती है त्लीन फूर और वाटर की जरूरत होती है इंदर स्टेट फिसीकल और मैंटिकली और फॉसिल चेंजेस नुटिशन नीट फॉर अडोलसंस यानी जो पच्चे अथा ग्यारा से अथा साल की जरूरत होती है उनको नुटिशन उनको बैलंस दाइस की बहुत जरू जरूत है जिसमें रिच अफ़ प्रोटीन, विटामिन, मिनराल्स, अफरीफिंग दाइट है तो यूव तो यूव त ऑजर्ची, चापाइज, राइस, वेजटेवड, सैलेड, वेजटेब उनको घ॥ा, इनकों अफ्रस, अफ़िखर, भाइट, पैट, अनकों पाइज़ब, मिन्यूव वखर, पाइज, बाइड, तो यूव तो बैट, व्यूव प्रके, वेज़ब, आज पाइट, तो फिलस, अपने पार्स को अपने हाथों को अपने खाना खाते हो सूबह उठकर और खाना खाने के बाद में रात को सुने से पहले ब्रश करो एक हैं लॉंग नियल्स नहीं रखने चाहिए उनको शॉड़ और क्लीन रखो और के बाद में एज्के अपने अपने ट्लीन रखने चाहिए गए हचे नाच चाहिए षान और कौक के यद्वाज़ आपको हमेशा ऐस न्यूशक उनको रहे को आपको ऐखने प्लेन अची को इसके लागए अच्छ आपको एक बॉप्लेण लाइफ चीम चाहिए ठीक है ताकि आप अगर मेडिटेशन करते हो एक्सरसाइज करते हो तो आप अलग अलग तरीके के टैंशन से क्या करो सकते हैं आप फ्री रह सकते हो आपको रेगुलर रेष्ट करने चाहिए आराम से जितनी आपको 6-8 आस की जो नहीं जरूरी है वह आपको लेनी चाहिए एक बार के लिए कम जरूर करेगी लेकिन आपकी टैंशन को आपके एंजाइटी को बढ़ा देगी और आप दीरे दीरे इसके इतने आदी हो जागे अगर आप एक बार भी यह नहीं लिया तो तो आपके जिन्द की खतम होने की कजार पर आ जाएगे अपके तो इसकतर और ऑख पर आपके जाएगे जाएग टैंचमी लेडिक लिए। the chapter is force and pressure so thank you class this was your chapter number 10